Hello and welcome to my channel Usha Jaiswar arts calligraphy by Usha. So friends, यदि आप चाहते हैं अपनी handwriting इम्प्रूव करना, cursive राइटिंग सीखना एंड calligraphy सीखना, तो आप सीख सकते हैं मेरे साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके। तो फ्रेंड्स, मेरे पिछले वीडियोस में मैंने आपको स्मॉल लेटर्स इन calligraphy के फ़ॉन्ट्स आपको सिखाए थे एंड अभी हम कैपिटल लेटर्स सीख रहे थे। So today we shall begin with letter I. आप चाहें तो पिछले वीडियोस में जाकर बाकी के अल्फ़ाबेट्स जो मैं पहले सिखा चुकी हूँ वो आप सीख सकते हैं। एंड स्मॉल लेटर्स भी अगर आपके मिस हो गए हों तो आप मेरे पिछले वीडियोस में जाकर calligraphy के small alphabets plus capital letters from A to H आप सीख सकते हैं। So today guys we shall begin with alphabet I. जिन्होंने आज मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है मैं उन्हें बता दूं कि आपको calligraphy सीखने के लिए सिंपल एक फोर लाइन की नोटबुक लगेगी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, एंड सिंपल कोई भी पेंसिल जो भी आपके पास अवेलेबल हो। यदि आप फोर लाइन नोटबुक में सीखेंगे तो आप काफ़ी अच्छी तरह से सीख सकते हैं। चाहे तो प्लेन नोटबुक में भी सीख सकते हैं, बट अगर फोर लाइन में आप सीखेंगे तो आपकी फॉर्मेशंस जो अल्फ़ाबेट की हैं वो आप प्रॉपर बहुत सही तरीके से सीख सीख सकेंगे। तो बेटर होगा यदि आप फोर लाइन की कॉपी यूज़ करते हैं। सो गाइस नाउ चलो हम स्टार्ट करते हैं। एक बार फिर मैं आपको calligraphy के रूल्स बता देती हूँ कि जब भी हम कोई भी लेटर बनाते हैं तो हम हमारी पेंसिल को जब हम यूज़ कर रहे हैं तो जब हम कोई भी अल्फ़ाबेट लिखते समय ऊपर की स्लांटिंग जब हम जाएंगे, ऊपर की तरफ जाएंगे, तो हम पेंसिल को बहुत ही हल्के हाथ से चलाएंगे, बिल्कुल हल्के हाथ से चलाएंगे। सिर्फ इतना दिखना चाहिए कि कोई भी हमने अल्फ़ाबेट लिखा है। एंड जब नीचे हम आएंगे तो नीचे की तरफ आते समय हम पेंसिल को डार्क चलाएंगे प्रेस करते हुए। तो देखिए ये मैंने अल्फ़ाबेट ए बनाया है। इसमें देखिए फॉर्मेशन, जब हम टेढ़ ऊपर जाएंगे थोड़ा स्लांटिंग लेंगे, टेढ़ा चलाएंगे पेंसिल को, हल्की पेंसिल चलाएंगे एंड नीचे आते समय डार्क लेंगे, अगेन ऊपर जाते समय लाइट एंड नीचे आते समय डार्क। तो देख सकते हो आप, डिफरेंस दिखाई देना चाहिए आपका। इस तरह से आप ए टू जेड अल्फ़ाबेट्स मेरे पिछले वीडियोस में स्मॉल लेटर्स के आप देखकर आप सीख सकते हैं और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके आप उन्हें भी सिखा सकते हैं।
चलिए आगे हम कंटिन्यू करते हैं कैपिटल लेटर्स फ्रॉम आई। देखिए आप आई, हमारी आई की फॉर्मेशन किस तरह से रहेगी। सेकेंड लाइन से हमें स्टार्ट करना है, फ्रॉम here second line से स्टार्ट करेंगे। सो देखिए आई की फॉर्मेशन सेकेंड लाइन से स्टार्ट करेंगे हम। यहाँ से स्टार्ट किया हमने, थोड़ा सा गोल लेते हुए जाएंगे एंड थोड़ा टेढ़ा जाएंगे, रेड लाइन टच करेंगे, रेड लाइन टच करेंगे। देखिए आप हल्की पेंसिल चलाइए, मैंने नीचे आते समय डार्क चलाएंगे, टेढ़ा लेते हुए एंड this. फिर से देखिए सेकेंड लाइन से स्टार्ट करना है, नीचे आएंगे टेढ़ा। फिर से देखिए ये शेप आप जितनी बार प्रैक्टिस करेंगे आपको फॉर्मेशन अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी। This is the alphabet I. एक बार फिर देखिए, This is the alphabet I. Small letter आपको बता दूं मैं, स्मॉल की फॉर्मेशन देखिए, थर्ड लाइन से स्टार्ट करते हैं स्मॉल लेटर आई के लिए, टेढ़ा जाएंगे, थर्ड लाइन को टच करते हुए स्टार्ट करेंगे, टेढ़ा जाएंगे, सेकंड लाइन टच करेंगे एंड नीचे आएंगे वापस स्ट्रेट एंड डार्क। स्लांटिंग लेंगे पर हम लाइन बिल्कुल स्ट्रेट ड्रॉ करेंगे, टेढ़े में भी पर स्ट्रेट लाइन। फिर से देखिए यहाँ से स्टार्ट करना है, थर्ड लाइन पे ऊपर जाएंगे, सेकंड टच करेंगे, नीचे आएंगे, स्ट्रेट स्लांटिंग एंड डार्क। देख सकते हैं आप, टेढ़ा गए एंड स्लांटिंग, लाइट पेंसिल चलाएंगे, नीचे आएंगे dark. This is the I. I की तरह ही जे की फॉर्मेशन होती है। आई हम थ्री लाइंस में ड्रॉ करते हैं एंड जे जो कि फोर लाइंस में ड्रॉ किया जाता है। देखें थर्ड लाइन से स्टार्ट करना है, आई हमने सेकंड लाइन से स्टार्ट किया था, जे को हमें थर्ड लाइन से स्टार्ट करना है। यहाँ भी राउंड लेते हुए टेढ़ा जाएंगे ऊपर पेंसिल, हल्की चलाएंगे पेंसिल को, नीचे आएंगे डार्क, रेड लाइन टच करेंगे एंड मोड़ते हुए ऊपर ले जाएंगे। फिर से देखिए थर्ड लाइन से स्टार्ट करना है हमें जे को। गोल घुमाते हुए टेढ़े ऊपर जाएँगे, रेड लाइन टच करेंगे, नीचे आएँगे एंड गोल घुमाते हुए अगेन ऊपर। This is the alphabet J. Small letter देखेंगे, स्मॉल स्मॉल जे किस तरह से ड्रॉ किया जाता है। जैसे हमने I draw किया, नीचे थर्ड लाइन से स्टार्ट करेंगे, सेकंड लाइन टच करेंगे, स्लांटिंग लेके गए पेंसिल को हल्के हाथ से, नीचे आएँगे स्लांटिंग एंड डार्क एंड गोल घुमा के ऊपर ले जाएँगे। फिर से देखिए, थर्ड लाइन से स्टार्ट करना है हमें, सेकंड लाइन टच करेंगे, टेढ़े जाएँगे, हल्की पेंसिल, नीचे आएँगे, डार्क एंड स्ट्रेट स्लांटिंग में और गोल घुमाते हुए हल्के हाथ से ऊपर की तरफ। फिर से देखिए, थर्ड लाइन से स्टार्ट करेंगे, नीचे आएँगे, ऊपर डॉट लगा देंगे जे का। आई पे भी डॉट लगाना है आपको स्मॉल लेटर में, कैपिटल में डॉट नहीं आएगा। Now alphabet के, देखिए आप के की फॉर्मेशन हमें रेड लाइन से फर्स्ट लाइन से स्टार्ट करना है। यहाँ से थोड़ा सा गोल लेते हुए थोड़ा नीचे आके अगेन ऊपर लाइन टच करनी है, red line, and then again नीचे आएँगे टेढ़े और थोड़ा राउंड लेते हुए लाइक this. Then यहाँ से हल्की पेंसिल आएगी, यहाँ से हल्की एंड यहाँ से डार्क आते हुए। फिर से देखिए, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, नीचे आएँगे टेढ़ा एंड राउंड घुमाते हुए अच्छे से सर्कल लेते हुए एक डॉट पे छोड़ेंगे and again this is the alphabet K. फिर से देखिए आप, रेड लाइन से स्टार्ट करना है, यहाँ से गोल थोड़ा हल्का सा टेढ़ा लेते हुए ऊपर जाएँगे, अगेन ऊपर ही टच करेंगे लाइन को, नीचे आएँगे, थर्ड लाइन टच करेंगे, राउंड घुमाते हुए सर्कल लेंगे ऐसे एंड then वापस फर्स्ट लाइन से सेंटर में टच करते हुए नीचे आ जाएँगे। This is the alphabet K. आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आप अपनी handwriting में इम्प्रूवमेंट दिखाई देगा आपको।
So guys, this is the alphabet K. Now the small k. देखिए स्मॉल के की फॉर्मेशन कैसी होगी। नीचे थर्ड लाइन से इसको स्टार्ट करेंगे हम। थर्ड लाइन से टेढ़े जाएंगे, जैसे हमने स्मॉल एल बनाया था इन द सेम वे। ऊपर रेड लाइन टच करेंगे, देन अगेन स्ट्रेट आएंगे, टेढ़ा थोड़ा सा डार्क, यहाँ से अगेन जैसे हम आर बनाते हैं सेम आर की फॉर्मेशन रहेगी इसकी। देखिए आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे, थर्ड लाइन से ऊपर जाएंगे, रेड लाइन टच करेंगे, टेढ़ा जाएंगे, अगेन स्ट्रेट आएंगे। This is the alphabet K, small letter. Now capital L in cursive writing, देखिए इसकी formation red and black, second and first line के बीच में से स्टार्ट करना है हमें। थोड़ा सा गोल घुमाते ऊपर जाएंगे इस तरह से, रेड लाइन टच करेंगे, नीचे आएंगे dark and straight and but टेढ़ा थोड़ा सा एंड गोल घुमा के again this is the alphabet L. फिर से देखिए रेड एंड वाइट लाइन के बीच में से स्टार्ट करेंगे, गोल घुमाते ऊपर जाएंगे, नीचे आएंगे, टेढ़ा डार्क और गोल थोड़ा मोड़ते हुए। This is the L, capital L. Now small L देखेंगे हम। थर्ड लाइन से स्टार्ट करना है, जैसे हमने के की फॉर्मेशन बनाई थी in the same way third line से हम स्टार्ट करेंगे, स्लांटिंग जाएंगे, रेड लाइन टच करेंगे, नीचे आएंगे straight and dark. This is the small letter A. फिर से देखेंगे, लाइट एंड डार्क में आपका डिफरेंस दिखाई देना चाहिए।
तो आप देख सकते हैं अल्फ़ाबेट ए टू एल की फॉर्मेशन आज हमने सीखी है। Sorry I J K L and A also in small letter. आप बाकी के अल्फ़ाबेट्स मेरे पिछले वीडियोस में जाकर आप सीख सकते हैं अपने वीडियोस को वॉच करके। एंड गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। So that's all for today. Thank you so much. Goodbye.